वो घर्ष मशान है जिसमें प्रभु चर्चा न हो। आज का मानव इतना व्यस्त है कि चाहा कर भी भजन के लिए समय नहीं निकाल पाता। ऐसी परिस्थिति में गीता का संदेश करण कुहरों तक पहुँच भर जाए तो परमश्रे और सम्रिद्धि के संसकारों का बीजार उपन हो जाता है। भगवान की वाड़ी के इन कैसटों से दिन भर उस परम प्रभु का स्मरण बना रहेगा। और यही भजन की आधार शिला है। ओम श्री परमात्मने नमा यथार्थ गीता श्री मत भगवत गीता अथा नवमो द्याया। प्रस्तुत अध्याय में योगेश्वर श्रीक्रिष्न ने स्वयम चर्चा की कि योग-युक्त पुरुष का यश्वरी कैसा है। सब में व्याप्त रहने पर भी वो कैसे निरलेप हैं। करते हुए भी वो कैसे अकरता है। उस पुरुष के स्वभाव एवं प्रभाव पर प्रकाश डाला। योग को आचरण में ढालने पर आने वाले देवतादिक विगनों से सतर्क किया और उस पुरुष के शरण होने पर बल दिया। श्री भगवान वाचा। इदन्तुते गुयतमं प्रवक्षाम्यनसुयवे ज्ञानं विज्ञान सहितं यजग्यात्वा मुक्ष्य से शुभात। योगेश्वर श्री कृष्म ने कहा। अर्जुन असुया अर्थात डाह इर्श्य रहित तेरे लिए मैं इस परम गोपनिये ज्ञान को विज्ञान सहित कहूँगा। अर्थात प्राप्ति के पश्चात महापुरुष की रहनी के साथ कहूँगा। कि कैसे वो महापुरुष सर्वत्र एक साथ कर्म करता है। कैसे वो जागरती प्रदान करता है। रथी बनकर आत्मा के साथ कैसे सदैव रहता है। यत ज्यात्वा जिसे साक्षात जानकर तु दुख रूपी संसार से मुक्थ हो जाएगा वो ज्यान कैसा है इस पर कहते हैं राज विद्या राज गुलियं पवित्रमिदमुत्तमं प्रत्यक्षावगमं धर्म्यं सुसुखं कर्टुमं व्ययं विज्यान से संयुक्ति ये ज्यान सभी विद्याओं का राजा है विद्या का अर्थ भाषा ग्यान अथ्वा शिक्षा नहीं है विद्या उसे कहते हैं कि जिसके पास आए उसे उठाकर ब्रह्म पत पर चलाते हुए मोक्ष प्रदान करते यदि रास्ते में रिधियों सिध्यों अठ्वा प्रकृति में कहीं उलज गया तो सिध्ध है कि अविद्या सफल हो गई वो विद्या नहीं है ये राज विद्या ऐसी है जो निश्चित कल्यान करने वाली है ये सभी गोपनियों का राजा है अविद्या और विद्या के अवगुंठन का अनावरण होने पर योग युक्तता के पश्चात ही इससे मिलन होता है ये अति पवित्र उत्तम और प्रत्यक्ष फलवाला है इधर करो उधर लो ऐसा प्रत्यक्ष फलवाला है ये अंद विश्वास नहीं है कि इस जन्म में साधन करो फल कभी दूसरे जन्मों में मिलेगा ये परम धर्म परमात्मा से संयुक्त है विज्ञान सहित ये ज्ञान करने में सरल और अविनाशी है अश्रद्ध धाना पुरुषा धर्मस्यास्य परंतप अप्राप्यमावनिवर्तंते मृत्य संसार वर्त्मनी परंतप अर्जुन इस धर्म में अर्थात जिसका थोड़ा भी साधन करने पर विनाश नहीं होता श्रद्ध रहित पुरुष मुझे प्राप्त ना होकर संसार ख्षेत्र में ब्रह्मन करता ही रहता है अतश्रद्धा अनिवार्य है क्या आप संसार से परे हैं इस पर कहते हैं मयाततमिदं सर्वं जगदव्यक्त मूर्तिना मत्स्थानि सर्वभूतानी नचाहं तेश्ववस्थितः मुझे अव्यक्त स्वरूप से ये सब जगत व्याप्त हैं अर्थात मैं जिस स्वरूप में स्थित हूँ वो सर्वत्र व्याप्त है सभी प्राणी मुझे में स्थान पाए है किन्तु मैं उनमें स्थित नहीं हूँ क्योंकि मैं अव्यक्त स्वरूप में स्थित हूँ महापुरुष जिस अव्यक्त स्वरूप में स्थित है वहीं से अर्थाथ शरीर छोड़ कर उसी अव्यक्त स्थर से ही बात करते है इसी क्रम में आगे कहते है नचमत्स्थानि भूतानि पश्यमे योगमेश्वरम भूत भृम्नच भूतस्थो ममात्मा भूतभावनः वस्तुतह सब भूत भी मुझमे इस्थित नहीं है क्यूंकि वे मरण धर्मा है प्रकृति के आश्रित है किन्तु मेरे योगमाया के आईश्वर्य को देख कि जीवधारियों को उत्पन्न और पोशन करने वाला मेरा आत्मा भूतों में इस्थित नहीं है मैं आत्म स्वरूप हूँ इसलिए मैं उन भूतों में स्थित नहीं हूँ यही योग का प्रभाव है इसको स्पष्ट करने के लिए योगेश्वर श्री कृष्न द्रिश्टांत देते हैं यथा काशस्थितो नित्यम वायु सर्वत्रगो महां तथा सर्वाणि दूतानी मत्स्थानी त्युपधारय यद्यु जैसे आकाश में ही उत्पन्न होने वाला महान वायु आकाश में सदई विस्थित है कि तुसे मलिन नहीं कर पाता ठीक वैसे ही संपूर्ण भूत मुझमें स्थित है ऐसा जान ठीक इसी प्रकार में आकाश वत निरलेप हो वे मुझे मलिन नहीं कर पाते प्रश्न पूरा हुआ यही योग का प्रभाव है अब योगी करता क्या है इस पर कहते है यहीं से कल्प का आरंभ है और जब इश्वर भाव को प्राप्त हो जाता है वही कल्प का क्षय है अपना कर्म पूरा करके कल्प भी विलय हो जाता है भजन का आरंभ कल्प का आदि है और भजन की पराकाश्ठा जहां लक्ष विदित होता है कल्प का अंध है जब ये प्रत्यगात्मा योनियों के कारणभूत राग द्वेशादि से मुप्ति पाकर अपने शाश्वत स्वरूप में स्थिर हो जाए इसी को श्री कृष्ण कहते है कि वो मेरी प्रकृति को प्राप्त होता है जो महापुरुष प्रकृति का विले करके स्वरूप में प्रवेश पा गया उसकी प्रकृति कैसी? क्या उसमें प्रकृति शेश ही है? नहीं, अध्याय तीन के 33 श्लोक में योगेश्वर श्री कृष्ण कह चुके है कि सभी प्राणी अपनी प्रकृति को प्राप्त होते हैं जैसा उनके उपर प्रकृति के गुणों का दबाव है वैसा करते हैं और ज्यान वान पि प्रत्यक्ष दर्शन के साथ जानकारी वाला ज्यानी भी अपनी प्रकृति के सद्रिश चेश्टा करता है ये पीछे वालों के कल्यान के लिए करता है पूर्ण ज्यानी तत्वस्थित महापुरुष की रहनी ही उसकी प्रकृति है वो अपने इसी स्वभाव में बरतता है कल्ब के ख्षय में लोग महापुरुष की इसी रहनी को प्राप्थ होते हैं महापुरुष के इसी कृतित्व पर पुना प्रकाश डालते हैं प्रकृतिम् स्वाम अवश्टभ्य विस्रिजामि पुनः पुनः भूत ग्राममिमं कृच्नम् अवशं प्रकृतेर्वशान्त अपनी प्रकृति अर्थात महापुरुष की रहनी स्विगार करके प्रकृतेर्वशान्त अपने अपने स्वभाव में इस्थित्प्रकृति के गुणों से परवश हुए इन संपूर्ण भूत समुदाय को मैं बारं बार विस्रिजाम विशेश स्रिजन विशेश रूप से सजाता हूँ इन्हें अपने स्वरूप की और बढ़ने के लिए प्रेरित करता हूँ तब तो आप इस कर्मसित बंदे हैं नचमान तानि कर्मानी निवधनंति धनंजया उदासीन वदासीनम असक्तम ते शुकर्मसु अध्याय चार के नवे शलोप में योगेश्वर श्री कृष्ण ने कहा था कि महापुरुष्ट की कार्य प्रणाली अलोकिक है अध्याय नौ के चौथे शलोप में बताया मैं अव्यक्त रूप से करता हूँ यहां भी वही कहते हैं धनंजय जिन कर्मों को मैं अद्रिश्य रूप से करता हूँ उसमें मेरी आसक्ती नहीं है उदासीन के सद्रिश स्थित रहने वाले मुझ परमात्म स्वरूप को वे कर्म नहीं बांगते क्योंके कर्म के परिणाम में जो लक्ष मिलता है उसमें मैं स्थित हूँ इसलिए उन्हें करने के लिए मैं विवश नहीं हूँ ये तो स्वभाव के साथ जुड़ी प्रकृति के कारियों का प्रशन था महापुरुष की रहनी थी उनकी रचना थी अब मेरे अध्यास से जो माया रचती है वो क्या है वो भी एक कल्प है मया अध्यक्षेन प्रकृति ही सूयते सचराचरम हे तुनाने नकाउंते य जगत्वी परिवर्तते अर्जुन मेरी अध्यक्षता में अर्थात मेरी उपस्थिती में सर्वत्र व्याप्त मेरे अध्यास से ये माया अर्थात त्रिगुण मई प्रकृति अश्टधा मूल प्रकृति और चेतन दोनों चराचर सहित जगत को रश्ती है जो खुद्र कल्प है और इसी कारण से ये संसार आवागमन के चक्र में घूमता रहता है प्रकृति का ये खुद्र कल्प जिसमें काल का परिवर्तन है मेरे अध्यास से प्रकृति ही करती है मैं नहीं करता किन्तु सात्वेश लोग का कल्प आराधना का संचार एवं पूर्ती परियंत मार्क दर्शन वाला कल्प महापुरुष स्वयम करते हैं एक स्थान पर वे स्वयम करता हैं जहां वे विशेश रूप से स्रिजन करते हैं यहां करता प्रकृती है जो केवल मेरे आभास से ये खणिक परिवर्तन करती हैं जिसमें शरीरों का परिवर्तन, काल परिवर्तन, युग परिवर्तन इत्यादी आते हैं ऐसा व्याप्त प्रभाव होने पर भी मुड़ लोग मुझे नहीं जानते यथा अवजानन्ति माम् मूढा मानुशियं तनुमाश्रितं परंभावम जानन्तो ममभूत महिश्वरं संपूर्ण भूतों के महान इश्वर रूप मेरे परंभाव को न जानने वाले मूढ लोग मुझे मनुष्य शरीर के आधार वाला और तुच्छ समझते हैं संपूर्ण प्राणियों के इश्वरों का भी जो महान इश्वर है उस परंभाव में मैं इस्थित हूँ किन्तु हूँ मनुष्य शरीर धारी मूढ लोग इसे नहीं जानते वे मुझे मनुष्य कहकर संबोधित करते हैं उनका दोश भी क्या है जब वे द्रिश्टी पात करते हैं तो महा पुरुष का शरीर ही तो दिखाई पड़ता है कैसे वे समझे कि आप महानी इश्वर भाव में इस्थित हैं वे क्यों नहीं देख पाते इस पर कहते हैं वे व्रिथा आशा अर्था जो कभी पूरुण नहो ऐसी आशा व्रिथा कर्म अर्थात बंधनकारी कर्म व्रिथा ज्यान अर्थात जो वस्तुतह अज्यान है विचेतसह विशेश रूप से अचेत हुए राक्षसों और असुरों के से मोहित होने वाले स्वभाव को धारण किये होते हैं अर्थात आसुरी स्वभाव वाले होते हैं इसलिए मनुष्य समझते हैं असुर और राक्षस मन का एक स्वभाव है न कि कोई जाती या योनी आसुरी स्वभाव वाले मुझे नहीं जान पाते किन्तु महात्मा जन मुझे जानते और भजते हैं महात्मानस्तुमांपार्थ दैवीं प्रकृतिमाश्रिताः भजन्त्यनन्यमनसो ज्यात्वाभूतादिमव्ययं हे पार्थ परन्तु दैवी प्रकृति अर्थाद दैवी संपत के आश्रित हुए महात्माजन्तुमुझे सब भूतों का आदिकरण अव्यक्त और अक्षर जानकर अनन्यमन से अर्थाद मन के अंतराल में किसी अन्य को स्थान न देकर केवल मुझ में श्रद्धा रखकर निरंतर मुझे भजते हैं किस प्रकार भजते हैं इस पर कहते हैं सततम कीर्त यंतो माम यतन तश्च द्रिढव व्रता नमस्यन तश्च माम भक्त्या निध्ययुक्ता उपासते वे निरंतर चिंतन के व्रत में अचल रहते हुए मेरे गुणों का चिंतन करते हैं प्राप्ति के यतन करते हैं और मुझे बारं बार नमस्कार करते हुए सदैव मुझे संयुक्त होकर अनन्य भक्ति से मुझे उपासते हैं अविरल लगे रहते हैं कौन सी उपासना करते हैं, कैसा है ये कीर्थिक्यान, कोई दूसरी उपासना नहीं, वरन वही यग्य, जिसे विस्तार से बता आये हैं, उसी आराधना को यहां संक्षेप में योगेश्वर श्री कृष्णी तूरा रहे हैं उन में से कोई तो मुझ सर्व व्याप्त विराट परमात्मा को ग्यान यग्य द्वारा यजन करते हैं, अर्थात अपनी लाभानी और शक्ति को समझ कर, इसी नियत कर्म यग्य में प्रवृत्त होते हैं कुछ एकत्व भाव से मेरी उपासना करते हैं, कि मुझे इसी में एक होना है, और दूसरे सब कुछ मुझे अलग रखकर, मुझे समरपड करके, निश्काम सेवा भाव से मुझे उपासते हैं, तथा बहुत प्रकार से उपासते हैं, क्योंकि एक ही यग्य के ये सभी उचे नीचे स्तर है, यग्य का आरंभ सेवा से ही होता है, किन्तु उसका अनुष्ठान होता कैसे हैं, योगेश्वर श्री कृष्म कहते हैं, यग्य मैं करता हूँ, यदि महापुरुष रथी नहो, तो यग्य पार नहीं लगेगा, उन्ही के निर्देशन में साधक समझ पाता ह है, कि अब वो किस स्तर पर है, कहां तक पहुँच सका है, वस्तुता यग्य करता कौन है, इस पर योगेश्वर श्री कृष्म कहते हैं, करता मैं हूँ, वस्तुत करता के पीछे प्रेरक के रूप में सदैव संचालित करने वाला, इश्ट ही है, करता द्वारा जो पार लगता है, मेरी देन है, यग्य मैं हूँ, यग्य आराधना की विदिविशेश है, पूर्तिकाल में यग्य जिसका स्रिजन करता है, उस अम्रित का पान करने वाला पुरुष, सनातन ब्रह्म में प्रवेश पा जाता है, स्वधा मैं हूँ, अर्थात अतीत के अनंत संसकारों का विले करना, उन्हें त्रिप्त कर देना मेरी देन है, भवरोग को मिटाने वाली औशधी मैं हूँ, मुझे पाकर लोग इस रोग से निवृत्त हो जाते हैं, मंत्र मैं हूँ, मन को श्वास के अंतराल में निरोध करना मेरी देन है, इस निरोध क्रिया में तीवृता लाने वाली वस्तु आज ये, अर्थात हवी भी मैं हूँ, अग्मी मैं हूँ, मेरे ही प्रकाश में मन की सभी प्रवृत्तियां विले होती हैं, तथा हवन, अर्थात समर्पण भी मैं ही हूँ, यहां योगेश्वर शिरी कृष्णी बार बार मैं हूँ कह रहे हैं, इसका आशय मात्र इतना है, कि मैं ही प्रेरक के रूप में आत्मा से अभिन होकर खड़ा हो जाता हूँ, तथा निरंतर निर्णे देते हुए योग क्रिया को पूर्ण कराता हूँ, इसी का नाम विज्ञान है, पूज्य महराज जी कहा करते थे, कि जब तक इष्ट देव रथी होकर, श्वास प्रश्वास पर रोक थाम न करने लगे, तब तक भजन आरंभ ही नहीं होता, कोई लाख आख मूंदे, भजन करे, शरीर को तपा डाले, लेकिन जब तक जिस पर मात्मा की हमें चाह है वो, जिस सपह पर हम खड़े हैं, उस स्तर पर उतर कर आत्मा से अभिन होकर जागरित नहीं हो जाता, तब तक सही मात्रा में भजन का स्वरूप समझ में नहीं आता, इसी लिए महराज जी कहते थे, मेरे स्वरूप को पकड़ो, मैं सब दूँगा, श्री कृष्ण कहते हैं, सब मुझसे होता है, अर्जुन, मैं ही संपूर्ण जगत का धाता, अर्थात धारण करने वाला, पिता, अर्थात पालन करने वाला, माता, अर्थात उत्पन करने वाला, पिता महह, अर्थात मूल उद्गम हों, जिसमें सभी प्रवेश पाते हैं, और जानने योग्य पवित्र ओंकार, अर्थात जो अहम आकारह इतियोंकारह, वो परमात्मा मेरे स्वरूप में है, सोहम, तत्व मसि, इत्यादी एक दूसरे के परियाय है, ऐसा जानने योग्य स्वरूप मैं ही हूँ, रिक, अर्थात संपूर्ण प्रार्थना, साम, अर्थात समत्व दिलाने वाली प्रक्रिया, यजुह, अर्थात यजन की विद्विशेश भी मैं ही हूँ, योग स्थान के उप्त तीनों आवश्यक अंग मुझसे होते हैं। हे अर्जुन, गती हैं, अर्थात प्राप्त होने योग्य परम गती, भरता भरन पोशन करने वाला, सबका स्वामी, साक्षी, अर्थात द्रश्टा रूप में स्थित सबको जानने वाला, सबका वास स्थान शरल लेने योग्य, अकारण प्रेमी मित्र, उत्पत्ति और प् तथा अविनाशी कारण मैं ही हूँ अर्थात अंत में जिन में प्रवेश मिलता है वे सारी विभूतियां मैं ही हूँ मैं सूर्य रूप से तपता हूँ वर्षा को आकरशित करता हूँ मृतियु से परे अम्रितत्व तथा मृतियु सत और असत सब कुछ मैं ही हूँ अर्थात जो परम प्रकाश प्रदान करता है वो सूर्य मैं ही हूँ कभी कभी भजने वाले मुझे असत भी मान बैठते हैं वे मृतियु को प्राप्त होते हैं इस प्रकार कहते हैं त्रैविध्यामां सोमपाह पूतपापाह यज्यैरिष्ट्वास्वर्गतिंप्रार्थयंते ते पुन्यमा साध्य सुरेंद्रलोकं अश्नन्ति दिव्यांदि विदेवभोगं आराधना विद्या के तीनों अंग रिक, साम और यजु अर्थात प्रार्थना समत्व की प्रक्रिया और यजन का आचरण करने वाले पाप से मुक्त होकर पवित्र हुए पुरुष उसी यग्य की निर्धारित प्रक्रिया द्वारा मुझे इष्ट रूप में पूझ कर स्वर्ग के लिए प्रार्थना करते हैं यही असत की कामना है, जिससे वे मृत्य को प्राप्थ होते हैं, उनका पुनर जन्म होता है, जैसा पिछले श्लोप में योगेश्वर ने बताया वे पूझते मुझे ही हैं, उसी निर्धारित विधि से पूझते हैं, किन्तु बदले में स्वर्ग की याचना करते हैं वे पुरुष अपने पुन्य के फल स्वरूप इंद्र लोग को प्राप्थ होकर स्वर्ग में देवताओं के दिव्य भोग भोगते हैं अर्थात ये भोग भी मैं ही देता हूं तेतं मुक्त्वा स्वर्ग लोकं विशालं क्षीने पुन्ये मर्ट्य लोकं विशंती एवं त्रै धर्म मनुप्रपन्ना गता गतं काम कामा लभंते वे उस विशाल स्वर्ग को भोग कर पुन्ये क्षीन होने पर मृत्य लोक अर्थात जन्म मृत्य को प्राप्त होते हैं इस प्रकार त्रै धर्मम प्रार्थना समत्व एवं यजन की तीनों विधियों से एक ही यग्य का अनुष्ठान करने वाले मेरे शर्ण हुए भी कामना वाले पुरुष बारं बार जाने आने को अर्थात पुनर जन्म को प्राप्त होते हैं अतहां किसी प्रकार की कामना नहीं करनी चाहिए जो कामना नहीं करते उन्हें क्या मिलता है अनन्याश्चिंत यंतोमा ये जना परियुपासते तेशानित्याभियुक्ताना योगक्षेमं वहाम्याः अनन्य भाव से मुझ में स्थित्भक्त जन्म मुझ परमात्म स्वरूप का निरंतर चिंतन करते हैं परियुपासते लेश मात्र भी तुरुटी न रखकर मुझे उपासते हैं उन नित्य एकी भाव भाव से संयुक्त हुए पुरुशों का योगक्षेम मैं स्वयम वहन करता हूँ अर्थात उनके योग की सुरक्षा की सारी जिम्मिदारी मैं अपने हाथ में लेता हूँ इतना होने पर भी लोग अन्य देवताओं को भजते हैं ये प्यन्य देवता भक्ता यजन्ते सद्धयान विता ते पिमामे वकाउन ते यजन्त्य विधिपूर्वकम कौंते श्रद्धा से युक्त हुए जो भक्त दूसरे दूसरे देवताओं को पूझते हैं वे भी मुझे ही पूझते हैं किम्तु उनका वो पूझना अविधि पूर्वक है मेरी प्राक्ति की विधि से रहित है यहां योगेश्वर शिरी कृष्ण ने दूसरी बार देवताओं के प्रकरण को लिया है सर्वप्रथम अध्याय साथ के बीसमें से तैसमें श्लोक तक उन्होंने कहा अर्जुन कामनाओं द्वारा जिनके ज्ञान का अपहरण कर लिया गया है ऐसे मूण बुद्धि पुरुष अन्य देवताओं की पूझा करते हैं और जहां पूझा करते हैं वहां देवता नाम की सक्षम सत्ता तो है नहीं परंतु पीपल, पत्थर, भूत, भवानी, अत्वा अन्यत्र जहां उनकी श्रद्धा जुक जाती है वहां कोई देवता नहीं है मैं ही सर्वत्र हूँ उस स्थान पर मैं ही खड़ा होकर उनकी देव श्रद्धा को उन स्थानों पर स्थिर करता हूँ मैं ही फल का विधान करता हूँ, फल देता हूँ फल निश्चित मिलता है, किन्तु उनका फल नाश्वान है आज है तो कल भोगने में आ जाएगा, नश्ट हो जाएगा, जबकि मेरा भक्त नश्ट नहीं होता अता है वे मूर बुद्धी जिनके ज्ञान का अपरण हो गया है, वही अन्य देवता की पूजा करते है अर्जुन जो श्रद्धा से अन्य अन्य देवताओं को पूजते हैं, वे मुझे ही पूजते हैं, किन्तु अविधी पूरवक है अब प्रश्ट उठता है कि जब वे भी प्रकारांतर से आपको ही पूजते हैं और फल भी मिलता ही है, तो दोश क्या है? अहम ही सर्वय अज्याना, भोकताच प्रभुरेवच न तुमाम अभिजानन्ती, तत्वेनात अश्चवन्तिते संपूर्ण यग्यों का भोकता, अर्थात यग्य जिसमें विले होते हैं, यग्य के परिडाम में जो मिलता है, वो मैं हूँ, और स्वामी भी मैं ही हूँ, परंतु वे मुझे तत्व से भली प्रकार नहीं जानते, इसलिए च्यवन्ति गिरते हैं, अर्थात वे कभी अन्य देवताओं में गिरते हैं, और तत्व से जब तक नहीं जानते, तब तक कामनाओं से भी गिरते हैं, उनकी गति क्या है? यान्ति देवब्रता देवां, पित्रिन्यान्ति पित्रिव्रता, भूतानि यान्ति भूतेग्जा, यान्ति मध्याजिनों पिमांद। अर्जुन, देवताओं को पूजने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं, देवता हैं तो परिवर्तित सत्ता, वे अपने सद कर्मानुसार जीवन व्यतीत करते हैं, पित्रों को पूजने वाले पित्रों को प्राप्त होते हैं, अर्थात अतीत में उल्जे रहते हैं, शरीर धारण करते हैं, और मेरा भक्त मुझे प्राप्त होता है, वे मेरे साक्षात स्वरूप होते हैं, उनका पतन नहीं होता, इतना ही नहीं, मेरी पूजा का विधान भी सरल है। भक्ति का आरंभ यहीं से है, कि पत्र, पुष्प, भल, जल, इत्यादी, जो कोई मुझे भक्ति पूर्वक अर्पित करता है, मन से प्रयत्न करने वाले उस भक्त का वो समय खाता हूँ, अर्थात स्विकार करता हूँ, इसलिए अर्जुन तो जो कर्म अर्थात यथार्थ कर्म करता है, जो खाता है, जो हवन करता है, समर्पण करता है, दान देता है, मन सहित इंद्रियों को जो मेरे अनुरूप तपाता है, वो सब मुझे अर्पण कर, अर्थात मेरे प्रति समर्पित होकर ये सब कर, समर्पण करने से योग के ख्षेत्र की जिम्मेदारी मैं ले लूँगा। शुभा शुभ फलै रेवं, मोक्ष से कर्म बंधनै, सन्यास योग युक्तात्मा, विमुक्तो माहु पैश्यसी। इस प्रकार सर्वस्व के न्यास सन्यास योग से युक्त हुआ तू, शुभा शुभ फल दाता कर्मों के बंधन से मुक्त होकर, मुझे प्राप्थ होगा। उपर युक्त तीन श्लोकों में, योगेश्वर श्री कृष्ट ने क्रम बद्ध साधन और उसके परिणाम का चित्रण किया है। पहले पत्र पुष्प फल जल का पूर्ण श्रद्धा से अर्पण, दूसरे समर्पित होकर कर्म का आचरण, और तीसरे पूर्ण समर्पण के साथ सर्वस्व का त्याग। इनके द्वारा कर्म बंधन से विमुक्त, अर्थात विशेश रूप से मुक्त हो जाएगा। मुक्ति से मिलेगा क्या? बताया, मुझे प्राप्त होगा। यहां मुक्ति और प्राप्ति एक दूसरे के पूरक है। आपकी प्राप्ति ही मुक्ति है, तो उससे लाब इस पर कहते हैं। समो हम सर्वभू तेशु, नमे द्वेशो स्तिन प्रिया, ये भजनति तुमाम भक्त्या, महिते तेशु चाप्या हम। स्रिष्टि में न मेरा कोई प्रिय है और न अप्रिय है, किन्तु जो अनन्य भक्त है, वो मुझ में है और मैं उसमें हूँ। यही मेरा एक मात्र रिष्टा है, उसमें परिपूर्ण हो जाता हूँ। मुझ में और उसमें कोई अंतर नहीं रह जाता। तब तो बहुत भाग्यशाली लोग ही भजन करते होंगे भजन करने का अधिकार किसे है इस पर योगेश्वर श्री कृष्ण कहते है अपिचेट सुदुराचारो भजते मामनन्यभाग साधुरेव समन्तव्यः सम्यग्व्यवसितोहिसः यदि अत्यंत दुराचारी भी अनन्यभाव से अर्थाद अन्यधनना मेरे सिवाए किसी अन्यवस्तु या देवता को न भज़कर केवल मुझे ही निरंतर भज़ता है वो साधु ही मानने योग्य है अभी वो साधु हुआ नहीं है किन्त उसके हो जाने में संदेह भी नहीं है क्योंकि वो यथार्थ निश्चे से लग गया है अता भजन आप भी कर सकते हैं बशर्ते की आप मनुष्य हों क्योंकि मनुष्य ही यथार्थ निश्चे वाला है गीता पापियों का उद्धार करती है और वो पथिक इस भजन के प्रभाव से वो दुराचारी भी शीग्र ही धर्मात्मा हो जाता है परमधर्म परमात्मा से संयुक्त हो जाता है तथा सदैव रहने वाली परमशांती को प्राप्त होता है कौन ते तो निश्चे पूर्वक सत्य जान कि मेरा भक्त कभी नश्ट नहीं होता यति एक जन में पार नहीं लगा तो अगले जन्मों में भी वही साधन करके शीक्र ही परमशांती को प्राप्त होता है अता सदाचारी दुराचारी सभी को बजन करने का अधिकार है इतना ही नहीं आपे तु माम्हि पार्थव्य पाश्रित्य ये पिस्यु पापयो नयह स्त्रियो वैश्यास्त था शूद्राह ते पियांति परांगति पार्थ, स्त्री, वैश्य, शूद्रादि तथा जो कोई पापयोनी वाले भी हो वे सभी मेरे आश्रित होकर परमगति को प्राप्त होते हैं अतह ये गीता मनुष्य मात्र के लिए है चाहे वो कुछ भी करता हो, कहीं भी पैदा हुआ हो सब के लिए ये एक समान कल्यान का उपदेश करती है गीता सार्व भावम है पापयोनी अध्याय सोला के सात्वे से इकीस्वे शलोक तक आसुरी वृत्ति के लक्षणों के अंतरगत भगवान ने बताया कि जो शास्त्र विधिका त्याग कर ना मात्र के यग्यों द्वारा दंब से यजन करते हैं वे नरों में अदम है यग्य है नहीं किन्तु नाम दे रखा है और दंब से यजन करता है वो क्रूर कर्मी और पापाचारी अर्थात पापयोनी है वैश्य, शूद्र, भगवत पत की सीडिया है स्त्रियों के प्रति कभी सम्मान, कभी हींता की भावना रही है किन्तु योग प्रक्रिया में स्त्री और पुरुष दोनों का समान ही प्रवेश है किम्पुनर ब्राहणा पुन्या भक्ता राजर्षयस्त तथा अनित्यमा सुखं लोकं इमं प्राप्यभजस्वमां फिर तो ब्राहमर तथा राजर्षिक छत्री श्रेणी के भाक्तों के लिए कहना ही क्या है ब्राहमर एक अवस्था विशेश है जिसमें ब्रह्म में प्रवेश दिला देने वाली सारी योग्यताएं विद्यमान है शान्ती, आर्जव, अनुभवी, उपलब्धी, ध्यान और इष्ट के निर्देशन पर जिसमें चलने की क्षमता है यही ब्राहमर की अवस्था है राजर्शिक छत्रिय में रिद्धियों सिद्धियों का संचार, शवर्य, स्वामी भाव, पीछे नाटने का स्वभाव रहता है इस योग स्तर पर पहुँचे हुए योगी तो पार होते ही हैं, उनके लिए क्या कहना है अतह अर्जुन, तु सुख रहित खशन भंगुर इस मनुष्य शरीर को प्राप्थ होकर मेरा ही भजन कर इस नश्वर शरीर के ममत्व पोशन में समय नश्ट न कर अता वे भजन की दारणा पर प्रोच्चान देते हैं मन मना भव मत्वक्तो मध्याजी माम नमस्कुरू मामे वैश्यस युक्त्वैवं आत्मानम मत्परायन अर्जुन, मेरे में ही मनवाला हो सिवाए मेरे दूसरे भव मन में ना ने पाए मेरा अनन्य भक्तो हो, अन्वरत चिंतन में लग शद्धा सहित मेरा ही निरंतर पूजन कर और मेरे को ही नमस्कार कर इस प्रकार मेरे शर्ण हुआ आत्मा को मुझ में एकी भाव से स्थित कर तुम मुझे ही प्राप्त होगा अर्थात मेरे साथ एकता प्राप्त करेगा निश्कर्ष इस अध्याय के आरंभ में श्री कृष्ण ने कहा अर्जुन तुझ दोश्रहित भक्त के लिए मैं इस ग्यान को विज्ञान सहित कहूंगा जिसे जानकर कुछ भी जानना शेश नहीं रहेगा इसे जानकर तु संसार बंधन से छूट जाएगा यह ग्यान संपूर्ण विद्याओं का राजा है विद्याओं वे है जो परब्रम में प्रवेश दिलाएं यह ग्यान उसका भी राजा है अर्थात निश्चिक कल्याण करने वाला है यह संपूर्ण गोपनीयों का भी राजा है गोपनी यह वस्त को भी प्रत्यक्ष कराने वाला है यह प्रत्यक्ष फ़ल वाला साधन करने में सुगम और अविनाशी है। इसका थोड़ा भी साधन आपसे पार लग जाए तो इसका कभी नाश नहीं होता। वरन इसके प्रभाव से वह परम श्रे तक पहुँच जाता है। किन्तो इसमें एक शर्थ है। श्रद्धा विहीन पुरुष परम गति को प्राप्त नहोकर संसार चक्र में भटकता है। योगेश्वर श्रीकृष ने योग के एश्वरे पर भी प्रकाश डाला। दुख के संयोग का व्योग ही योग है। अर्थात जो संसार के संयोग व्योग से सर्वता रहित है उसका नाम योग है। परम तक्व परमात्मा के मिलन का नाम योग है। परमात्मा की प्राप्त ही योग की पराकाश डा है। जो इसमें प्रवेश पा गया उस योगी के प्रभाव को देख के संपूर्ण भूतों का स्वामी और जीवधारियों का पोशन करने वाला होने पर भी मेरा आत्मा उन भूतों में स्थित नहीं है। मैं आत्म स्वरूप में स्थित हूँ, वही हूँ जैसे आकाश से उत्पन सरवत्र विचरने वाला वायू आकाश में ही स्थित है किन्तु उसे मलिन नहीं कर पाता।וסी प्रकार संपूर्ण भूत मुझमें स्थित है लेकिन मैं उनमें लिप्त नहीं हूँ। अर्जुन, कल्प के आदि में मैं भूतों को विशेश प्रकार से रचता हूँ, सजाता हूँ और कल्प के पूर्तिकाल में संपूर्ण भूत, मेरी प्रकृति को अर्थात, योगारूर महापुरुष की रहनी को, उनके अव्यक्त भाव को प्राप्त होते हैं। यद्यपी महापुरुष प्रकृति से परे हैं, किन्तु प्राप्ति के पश्चात, स्वभाव, अर्थात, स्वयम में स्थित रहते हुए लोक संग्रह के लिए जो कारे करता है, वै उसकी एक रहनी है। इसी रहनी के कारे कलाप को उस महापुरुष की प्रकृति कहकर दित किया गया है। एक रचईता तो मैं हूँ, जो भूतों को कल्प के लिए प्रेरित करता हूँ, और दूसरी रचईता त्रिगुणमाई प्रकृति है, जो मेरे अग्ध्यास से चरा-चर सहित भूतों को रचती है। यह भी एक कल्प है, जिसमें शरीर परिवर्तन, स्व परिवर्तन कल्प है। यह परिवर्तन प्रकृति ही मेरे आभास से करती है। किन्तु इससे महान कल्प, जो आत्मा को निर्मल स्वरूप प्रदान करता है, उसका श्रिंगार महापुरुष करते हैं। वे अचेत भूतों को सचेत करते हैं। भाजन का आदी ही इस कल्प का आरंभ है और भजन की पराकाश्ठा कल्प का अंत है। जब यह कल्प भवरोग से पूर्ण निरोग बना कर शाश्वत ब्रम्ह में प्रवेश अर्थात स्थिति दिला देता है। उस प्रवेशकाल में योगी मेरी रहनी और मेरे स्वरूप को प्राप्त होता है। प्राप्ति के पश्चात महापुरुष की रहनी उसकी प्रकृति है। योगेश्वर श्री क्रश्ण कहते हैं। अर्जुन मूण लोग मुझे नहीं जानते। मुझ ईश्वरों के ईश्वर को भी तुच्छ समझते। साधारन मनुष्य मानते हैं। प्रत्येक महापुरुष के साथ यह विडम बना रही है कि तत्कालीन समाज में उनकी उपेक्षा की, उनका डटकर विरोध हुआ। श्री क्रश्ण भी इसके अपवाद नहीं थे। वे कहते हैं। मैं परंभाव में स्थित हूं। किन्तु शरीर मेरा भी मनुष्य का ही है। अता। मुण पुरुष मुझे तुच्छ कहकर, मनुष्य कहकर संबोधित करते है। ऐसे लोग व्यर्थ आशा वाले, व्यर्थ कर्म वाले, व्यर्थ ग्यान वाले हैं। कि कुछ भी करें और कह दें कि हम तो कामना नहीं करते। हो गए निश्काम कर्मयोगी। वे आसुरी स्वभाव वाले मुझे नहीं परक पाते, किन्तु दैवी संपद को प्राप्त जन अनन्य भाव से मेरा ध्यान करते हैं, मेरे गुणों का निरंतर चिंतन करते हैं। अनन्य उपासना, अर्थात यग्यार्थ कर्म के दो ही मारगे। पहला है ग्यान मारग, अर्थात अपने भरों से, अपनी शक्ति को समझ कर उसी नियत कर्म में प्रवृत्त होना और दूसरी विधि स्वामी सेवक भावना किया। जिसमें सद्गुरू के प्रतिसमर्पित होकर वही कर्म किया जाता है। इन्हीं दो दृष्टियों से लोग मुझे उपास दें। किन्तु उनके द्वारा जो पार लगता ह वह यग्य, वह हवन, वह कर्ता, शद्धा और ओशद ही जिससे भावरोग की चिकित्सा होती है, मैं ही हूँ। अंत में जो गति प्राप्त होती है, वह गति भी मैं ही हूँ। इसी यग्य को लोग त्रैविध्या, प्रार्थना, यजन और समत्व दिलाने वाली विधियों से संपादित करते हैं, किन्तु बदले में स्वर्ग की कामना करते हैं, तो मैं स्वर्ग भी देता हूँ। उसके स्वभाव से वे इंद्रपद प्राप्त कर लेते हैं, दीर्ग काल तक उसे भोगते हैं, किन्तु पुन्य क्षीन होने पर वे पुनरजन्म को प्राप्त होते उनकी क्रिया सही थी, किन्तु भोगों की कामना रहने पर पुनर जन्म पाते हैं, अतै भोगों की कामना नहीं करनी चाहिए। जो अनन्य भाव से, अर्थात मेरे सिवाय दूसरा है ही नहीं, ऐसे भाव से जो निरंतर मेरा चिंतन करते हैं, लेश मात्र भी त्रुटी न रह जाए, ऐसे जो भजते हैं, उनके योग की सुरक्षा का भार मैं अपने हाथ में ले लेता हूँ। इतना होने पर भी कुछ लोग अन्य देवताओं की पूजा करते हैं, वे भी मेरी ही पूजा करते हैं, किन्तु वे मेरी प्राप्ती की विदी नहीं है, वे संपूर्ण यग्यों के भोक्ता के रूप में मुझे नहीं जानतें, अर्थात उनकी पूजा के परिडाम में मैं इसलिए उनका पतन हो जाता है, वे देवता, भूत, अत्वा पितरों के कल्पित रूप में निवास करते हैं, जबकि मेरा भक्त साक्षात मुझे में निवास करता है, मेरा ही स्वरूप हो जाता है, योगेश्वर श्री कृष्ण ने इस यग्यार्थ कर्म को अत्यंत सुग करता है, मुझे समर्पित कर, जब सर्वस्व का न्यास हो जाएगा, तब योग से युक्तुवाँ तु कर्मों के बंधन से मुक्थ हो जाएगा और वह मुक्ति मेरा ही स्वरूप है, दुनिया में सब प्राणी मेरे ही है, किसी भी प्राणी से न मुझे प्रेम है, न द्व वियतम पापी ही कोई क्यूं न हो, फिर भी अनन्य श्रद्धा भाक्ति से मुझे भजता है, तो वह सादुमान में योग्य है, उसका निश्चय स्थिर है, तो वह शीग्री ही परम से संयुक्त हो जाता है, और सदा रहने वाली परम शांती को प्राप्थ होता है, यहां श्री करता है, तो वह शीग्री धार्मिक हो जाता है, अता धार्मिक वह है जो एक परमात्मा का सुमिरन करता है, अंत में आश्वासन देते हैं, अर्जुम मेरा भग्त कभी नश्ट नहीं होता, कोई शूद्र हो, नीच हो, आदिवासी हो, या अनादिवासी, या कुछ भी पुरुष अत्वा इस्त्री हो अत्वा पाप योनी तर्यक योनी वाला भी जो हो मेरी शरण होकर परमश्रे को प्राप्त होता है। इसलिए अर्जुन सुख रहित क्षण भंगुर किन्तु दुरलब मनुष्य शरीर को पाकर मेरा भजन कर। फिर तो जो ब्रह्म में प्रवेश दिलाने वाली योग्यताओं से युक्त है उस ब्राम्हण तथा जो राजर्शित्व के स्तर से भजने वाला है ऐसे योगी के लिए कहना ही क्या है। वे तो पार ही है, अतह अर्जुन, निरंतर मुझ में मनवाला हो, निरंतर नमस्कार कर, इस प्रकार मेरी शरण में हुआ तू मुझे ही प्राप्त होगा, जहां से पीछे लौट कर नहीं आना पड़ता। प्रस्तुत अध्याय में उस विद्या पर प्रकाश डाला गया, जिसे श्री कृष्ण स्वयम जाग्रित करते हैं। यह राज विद्या है, जो एक बार जाग्रित होने पर निश्चित कल्याण करती है। अतह। ओम तच्सिदिती श्रीमद भगवद गीता सूप निशक्सु ब्रह्म विद्यायाम योग शास्त्रे श्री कृष्णा अर्जुन समवादे राज विद्या जाग्रिती नाम नवमो ध्यायाम। इस प्रकार स्वामी अलगळा नंकृत श्रीमद भगवद गीता के भाष्य यथार्थ गीता का नवा अध्याय पूर्ण होता है। हरियोम तच्सद। हरियोम तच्सद।